मेरे प्यारे परिवार जुनों जब हम लोग चवुदा में आये थे तो हम वैश्विक अर्थ बवस्ता में दस्वे नंबर पर जो और आज कि 140 करीड करोर देश्वाच्यों का पुर्सार्थ रंग लाया है कि हम विश्व की अर्थ बवस्ता में पांचवे नंबर पर पहुंच चुके हैं और यह ऐसे ही नहीं हुआ है जो एक ब्रस्ताचार का राक्षस देश को दबोचे हुए थे लाखो करोड के गोटाले अर्थ बवस्ता को डावा डोल कर रहे थे गवर्नांस फ्रेजाईल फाईल में देश की पहचान होने लगी थी लिकेजिस को हमने बंद किया मजबूरत आर्थ बवस्ता बनाई हमने गरीब कल्यां के लिए जादा से जादा धन खर्चने का प्रयास किया और आज मैं देश वास्यों को बताना चाहता हूं कि जब देश आर्थिक क्रूप से समरिद्य होता है या सिर्फ टिजोरी नहीं बढ़ती है कि देश का सामर्थ बढ़ता है देश वास्यों का सामर्थ बढ़ता है और टिजोरी का पाई-पाई अगर इमानदारी से जनता जनादन के लिए खर्च प्रणाम के साथ कि मैं दध साल का हिसाब कि तिरंगे की शाक्षीपैन साट लाल कि ली की 25 मेरी देशवाख्यों को दे रहा हूं आपके देकर के आपको लगेगा कि इतना बड़ा बड़ात हैं इतना बड़ा सामर्त हैं दत साल पहले राज्यों को 30 लाग करोड रुपिय भारत सरकार के तरब से जाते से पिछले नव साल में ये आंकड़ा 100 लाग करोड पर पहुंचा है पहले स्थानिय निकायत के विकाथ के लिए भारत सरकार के खजाने से 70 हजार करोड पर जाता था आज वो 3 लाग करोड से भी जादा जा रहा है पहले गरीबों के घर बनाने के लिए 90 हजार करोड रुपिया खर्च होता था आज वो 4 गुना होकर के 4 लाग करोड से भी जादा खर्च गरीबों के घर बना लिखने हो रहा है पहले गरीबों को यूरिया सस्ता मिले जो यूरिया की बैग दुनिया के कुछ बाजारों में तीने जारों में बिखती है वो यूरिया की बैग मेरे किसानों को तीन सो में मिले और इसलिए देश की सरकार दस लाख करोड रुपिया मेरे किसानों के यूरिया में सबसिडी दे रहा है मुद्रा योजणा 20,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 से दस करोन नए लोगों को रोजगार दिने का सामरत हैं यह मुद्रा योजना से लाब लेने वाले आठ करो नागरी को करा में से में इसको करीब 3.500,000 करों रुपे की मदद से करोना के संकट में भी उनको दूबने नहीं दिया मरने नहीं दिया उनको एक ताकत दी है 1 rank 1 pension मेरे देश के सेना के जवानों का एक सम्मान का भी शैथा 77,000 करों रुपिया भारत की टीजोरी से आज पहुंचा है मेरे निवरुत्त सेना के नायकों के जेब में उनके परिवार में पहुंचा है सभी केटेगरी में मैंने तो कुछी गिनाएं में ज़्यादा समय लेना नहीं चाहता है हर केटेगरी में पहले की तुलना में अनेक गुणा ठन देश के विकास के लिए कौने कौने में रोजगार पहड़ा करने के लिए पाई पाई का उप्योग भारत का भाग्य बदनने के लिए हो और इसलिए हमने काम किया है और मेरे प्यारे प्याइबार प्याइब प्याइजनों इतना ही नहीं हमने इन सारे प्रयासों का परणाम है कि आज साथ साल प्याइबी की जंजरों को तोड़ करके निए मिडल क्लास मिडल क्लास के रूप में बहार आये हैं कि जीवन का इससे बड़ा कोई संतोष नहीं होता है मेरे प्यारे परिवार जुनों और जब कि साड़े तरवे तेरा करोड लोग करीबी कि इस मुसिबतों से बार निकलते हैं तो कैसी कैसी योजना उनको मदद दी है उनको आवास योजना का लाब बिलना पी-म स्वनिदी से 50,000 करोड रुपिया रेडी पट्री वालों तक पहुंचाया है आने वाले दिनों में आने वाली विश्वकर्मा जैनती पर एक कारिकम हम आग लागू करेंगे इस विश्वकर्मा जैनती पर हम करीब 13-15,000 करोड रुपिया से जो परमपरागत कौशल्य से देने वाले लोग जो ऑजार से और अपने हाथ से काम करने वाला वर्ग है जांदातर ओभी सी समुदाय से हमारे सुथार हो हमारे सोनार हो हमारे राजमिस्त्री हो हमारे कपड़े धोने वाले काम करने वाले लोग हो हमारे बाल काटने वाले भाई परिवार हो ऐसे लोगों एक नई ताकत देने के लिए हम आने वाले महिने में विश्व कर्मा जैन्टी उपर विश्व कर्मा योजरा लॉंच करेंगे और करीब 13-15,000 करोड से उसका प्रारंब करेंगे हमने पी-एम किसान संमान निजी में 20,00,000 करोड रुपया सीज़ा मेरे देश के किसानों के खाते में जमा किया है हमने जल-जीवन मिशन हर गर में सुद्ध पानी पहुँचे 2,00,000 करोड रुपया खर्च किया है हमने आईश्मान भारती होजना ताकि गरीब को बिमारी के कारण अस्पताल जाने से जो मुसिबत होती है उसके बुक्ति दिलाना उसको दमाई मिले उसका उप्चार हो अप्रेशन हो अच्छे से अच्छी हो अस्पतार ने हो कि आईश्मान भारती हो जना के तहक सत्तर हजार करोड रुपे हमने लगाये हैं पशुदन को देश ने कॉरोना वेकरी की बात तो देश को याद है 40,000 करोड रुपय लगाए वो तो याद है लेकिन आपको जान करके खुशी होगी हमने पशुदन को बचाने के लिए करीब करीब 15,000 करोड रुपया पशुदन के टिका करन के लिए लगाया है मेरे प्यारे देश वास्चितों मेरे प्यारे प्यारिवार जनों जनाव सजी केंद्रों ने देश के सीनियर सिटिजन्स को देश के मध्यंबर के परिवार को एक नई ताकत दी है जिस संयुकतर परिवार में अगर किसी को एक डाइबिडिस जैसा हो जाए दो तीन हजार रुपया दवाई का बिल स्वाबाविक हो जाता है हमने जन अवस्वजी केंद्रों से जो दवाई 2200 में 100 रुपय में मिलती है वो 10 रुपय 15 20 रुपय में दी और आज देश में 1000 जन अवस्वजी केंद्रों से मेरे इन बिवारि में जनको दवाई की जरुद थी ऐसे लोगों के करीब 20,000 करोड रुपिया उनके जेब में बचा है और यह ज्यादातर मदिम्बर के परिवार के लोग है लेकिन आज उसकी सभनता को देख के हुए मैं देश वाजियों को कहना चाहता हूं जैसे हम एक विश्वकर्वा योजना लेकर के समाज के जोलेग को सवर्ख को छुने वाले अब देश में दस हजार जन अवस्धिकेंद्र से हम पचीस हजार जन अवस्धिकेंद्र का लक्ष लेकर करके आने वाले दिनों में कामरने में और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं आने वाले पांच साल में मोधी का गरंटी है देश पहले तीज वैश्वी के कौनों में अपना जगा ले लेगा यह पक्तना जगा ले लेगा आज जो सारे 13 करोड कि अज़िश से बाहर आयुए लोह है को एक प्रकरद मंद्यमबर की टाकत बन जाते यह जब गरीब की ख़िच सकती बढ़ती है तो मद्यमबर की मैंपारश ओपरखती घःम जब गाउउं की ख़िच्च्च में और शहर की आर्थिक वबस्ता और तेजगती से दोरती है और यही इंटरकनेक्टेड हमारा अर्थचक्र होता है हम उसको बल देकर के आगे चलना चाहते हैं मेरे प्यारे परिवार जनो शहर के अंदर जो कमजोर लोग रहते हैं बिना घर को मुसिबत रहती है मद्नमबर के परिवार अपना खुद का घर का सपना देख रहे हैं हम उसके लिए भी आने वाले कुछ सालों के लिए एक योधना लेकर के आ रहे हैं और जिसमें ऐसे मेरे परिवार जन जो शहरों में अपना घर में रहते हैं लेकिक किराय के मकान पे रहते हैं जुगी जोप तो बैंक से जो लोन मिलेगा उसके ब्याज के अंदर रहाद दे करके लाखों रुप्यों की मदद करने का हमने निरने किया है मेरे मद्निंबर के परिवार को जब दो लाख से साथ लाख इंकम्टेक की सिमा बढ़ जाती है तो सबसे बड़ा लाख सेलरी क्लास को होता है मेरे मद्निंबर को होता है इंटर्णेट का डेटा बहुत मेंगा था 2004 के पहले अगध दुनिया का सब से सस्ता इंटर्णेट का डेटा का खर्टा हो रहा है हर परिवार के पैसे बच रहे हैं है मेरे प्यारे परिवार जयनों कि विश्व को रोना के बाद अभी तक उफर नहीं पाया है युद्ध ने फिर एक नहीं मुसिबत पादा की आज दुनिया महंगाई के संकट से जूज रही है पूरी दुनिया की अर्थ ववस्ता को महंगाई ने दबोच के रखा है हम भी दुनिया से जिन सामान की जरुष होती है लाते हैं तो हमें सामान तो इंपोर करते हैं हमारा दुरबाग गया कि में महंगाई भी इंपोर्ट करनी पड़ती है कि पूरी दुनिया को हैं महंगाई ने जकड के रखा है लेकिन मेरे प्यारे परिवार जनों भारत ने महंगाई को नियंतरित रखने के लिए बरसक प्रयास किये पिछले कालखन की तुलना म हमें कुछ सभलता भी मिली है लेकिन इतने से संतोस नहीं मान सकते दुलिया से हमारी चीची अच्छी है इतने बात से हम सोच नहीं सकते मुझे तो मेरे देश वास्यों को महंगाई की बोज कम से कम हो इस दिशा में और भी कदम उठाने हैं और हम उस कदम को उठा के तेरा प्रयास निरंतर जारी रहेंगा मेरे प्यारे परिवार जनों अधिश अने एक शमताओं को लेकर के आगे बढ़ रहा है देश आधुनिक्ता की तरब आगे बढ़ने के लिए काम कर रहा है आज देश रिन्यूबल हैनर्जी पर काम कर रहा है आज देश ग्रीन हाइड् दूलिक हो रही है तो बन्ते भारत बुलेट ट्रेईण भी आज देश के तर्क काम कर रही है गाउं गाउं पकीस सडके बन रही है तो इनेसरी dankवं उसपर काम हो रहे हैं तो δूसरी तरब जैवी खेती पर भी हम बल्दर रहे हैं आज किसान उत्पादक संग एहीं निर稔 हो रहा है तो हम समी कंडुक्टर का भी निर्मान करने के लिए दिव्यांग जनों के लिए एक सुगम भारत के निर्मान के लिए काम करते हैं तो हम परालंपिक में भी हिंदुस्तान का तिरंगा जंडा गार देख लिए मेरे दिव्यांग जनों को समर्थ हुआन बना रहे हैं हम खिलाडियों को स्पेशल ट्रेनिंग दे रहे हैं